अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ chicken samosa banane ki recipe. बहुत ही मज़े का बनता है ये, तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इंग्रेडिएंट्स में सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है 300 ग्राम chicken का कीमा और दो हरी मिर्च को बारीक कट करके लिया है, हाफ़ टी स्पून लिया है काली मिर्च का पाउडर, एक मीडियम साइज़ के नींबू का जूस लिया है, एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, दो टीस्पून लिया है चिकन मसाला पाउडर और यहाँ पे एक चौथाई कप लिया है हरी धनिया और एक मीडियम साइज़ की प्याज को बिल्कुल बारीक कट करके लिया है और एक मीडियम साइज़ के लिया है शिमला मिर्च। तो सबसे पहले जो है हम कढ़ाई में डालेंगे तेल, एक बड़ा चम्मच तेल को गर्म होने देंगे। तेल के गर्म होते ही इसमें ऐड कर देंगे प्याज और प्याज को जो है थोड़ा सॉफ्ट हो जाने तक कुक कर लेंगे। यहाँ प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो गई तो अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसका कच्चापन निकल जाने तक इसे भून लेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे chicken का कीमा और साथ ही में इसमें ऐड करेंगे नमक टेस्ट के मुताबिक। और अब chicken को जो है ना भूनेंगे, तीन से चार मिनट के लिए हमें इसे भुनना है, तो हम इसे कवर करके भुनेंगे। Chicken को हमने भून लिया। अब इसमें हमने ऐड किया है शिमला मिर्च और अब इसमें सारे पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर ऐड कर दिया है हमने चिकन मसाला, कुटी हुई लाल मिर्च, काली मिर्च और इसे जो है कुक कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। और यहाँ पर हमने इसे तीन मिनट तक कुक कर लिया। अब लास्ट में इसमें नींबू का जूस ऐड करेंगे और धनिया की पत्ती ऐड करेंगे। डाल करके बस इसे मिक्स कर लेंगे। और लीजिए chicken samosa के लिए फिलिंग बिल्कुल रेडी है। अब हम डो रेडी करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कप लिया है मैदा और अब इसमें ऐड करेंगे नमक टेस्ट के मुताबिक और दो बड़ा चम्मच इसमें ऐड करेंगे रिफाइन ऑयल। आप इसमें घी भी डाल सकते हैं और डाल करके इसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब जो है इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके आटे को गूंदेंगे। तो समोसे के लिए जो है थोड़ा सख्त आटा ही गूंद करके तैयार करना है। तो यहाँ पे हमने सख्त आटा गूंद करके तैयार कर लिया है। इसे कवर करके 20 से 25 मिनट के लिए रखेंगे। 25 मिनट बाद इसे हमने खोला है और अब एक दो हाथ इसे और लगा लेंगे। तो यहाँ पे लगा लिया है हमने और अब हम samosa बनाना रेडी करेंगे। तो इसके छोटा सा पेड़ा बनाएंगे और इस तरह से देखिए इसको बेलेंगे। यहाँ पे हमने इसे बेल लिया है और अब इसे कट करेंगे बीच से।
और अब samosa बनाना रेडी करेंगे। तो देखिए इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और अब हम इस पर पानी और मैदे का हमने घोल रेडी किया था उसे लगा रहे हैं। आप सिंपली पानी भी लगा सकते हैं और इसे ना अच्छे से यहाँ से देखिए सील करेंगे। और अब स्टफिंग इसमें डालेंगे तो हम दो चम्मच भर के इसमें स्टफिंग डाल रहे हैं। भरा भरा samosa अच्छा लगता है खाने में। और फिर से ये कॉर्नफ्लोर पानी का जो मिक्सचर है ना इसे साइड में लगा देंगे और इसे अच्छे से सील करेंगे ताकि ये खुले नहीं फ्राई होते वक्त। तो यहाँ पर ये देखिए रेडी हो गया है एक samosa. इसी तरीके से सारा रेडी कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे सारे समोसे को रेडी कर लिया है। अब फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हमने मीडियम हॉट ऑयल लिया है और इसमें वन बाय वन समोसे को ऐड करेंगे। और समोसों को जो है ना बिल्कुल धीमी आंच पे फ्राई करना है। फ्लेम तेज़ रहेगी तो ये बाहर से जल जाएंगे और अच्छे से कुक नहीं होंगे, तो इसलिए इसे धीमे आंच पे अच्छे से फ्राई करेंगे हर साइड से गोल्डन हो जाने तक। और इस तरीके से ऊपर ऊपर से ना इसमें तेल इस तरह से डालते रहेंगे ताकि अच्छे से हर साइड से ना जल्दी फ्राई हो जाए। तो यहाँ पर ये जो समोसे हर साइड से गोल्डन हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो बस हम इसे निकाल लेंगे और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो बस इसी तरीके से सारे समोसों को फ्राई कर लेंगे। आप लोग भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई होगी लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।